ओप अर्ज़ेगी चिया ओप और आपbear कर लिए type अरे भी अब आधने मैं को प्रेस कर लिए ताकि जो भी इन्फर्मेंश ने पर commen horector कि दहुंगा कि को hemपीट देखिंगए उधो क्ले कबीडी सब्सक्रायर में को थो के संद खोर्ड़ रख है उस चार्ट को देखिए आप चार्ट के हिसाब से पूरा काम हो रहा है यहां पर आप यहां पर देखो कि यह जो support zone है इसके अंदर यह आ चुका है और यहां से अगर उपर जाता है तो यहीं से सबसे best situation होगी कि यहीं से उपर आ जाए और अगर यह उपर नहीं आता है और इसने एक बार इस level को जोगी 17,755 इसको नीचे break कर दिया तो फिर इसको 17,575 आना ही पड़ेगा क्योंकि अगर यह 17,575 नहीं आता है तो भी इसकी correction पूरी नहीं होगी और यह फिर से नीचे आने की कोशिस करेगा यहां वापस जाने के बाद में तो इसको काम पूरा कर इस नीचे की साइड में बना हुआ है हमने बात कि थी कि यहां पर support ले सकता है तो इसने देखो support भी लिया और आज open हुआ और थोड़ा सा नीचे आया फिर इसी का support लिया फिर उपर गया यह उपर जाने के बाद में हमने कल बात की थी कि यह जो area बना हुआ है यह वाला area इ अगर यह जो आज का level है 7800 low है इसको नीचे की साइड में break करता है तो फिर यह 7775 के बास में आकर कि यह फिर कोई range बनाता है और उस range को उपर के side में break करेगा तो काफी तेजी से उपर जाएगा और नीचे की side में break करेगा तो फिर काफी तेजी से नीचे भी आएगा यह बार-बार में शी trend line का resistance ले रहा है अब कल उपर जाता है तो इस trend line का ही resistance लेगा और जो इस trend line के अंदर यहाँ पे जो swing बने हुए है आप देखो कि इसने पिछले वाले swing को कभी भी उपर cut नहीं किया है लेकिन जो नीचे की side में आप देखोगे तो इसने नीचे swing cut कर दिय है यह तो यह इसके अंदर आप ध्यान रखिएगा मैंने आपको levels बता दिये हैं अब यहाँ पर चलते हैं bank nifty के चार्ट के उपर देखोगे तो यहाँ पर चार्ट को अच्छे से देख लीजिए जो मैंने आपको support और resistance बता रखे हैं उस case आप से चार्ट बना रखा है मैं अब अगर इसको उपर जाना है तो यही वैस situation है इसके उपर जाने की तो यहाँ पर हम 15 मिनिट पर चलके देख लेते हैं कि इसने कैसे काम किया है और कैसे काम कर सकता है तो यहाँ पर भी मैंने एक जो trend line है वो चोटी time frame पर बना रखी है आप देखोगे कि यह जो trend line बनी यह एक pattern बन गया अब इस trend line के या तो नीचे की side में break करेगा जो pattern बना हुआ उसको या फिर उपर के side में break करेगा अगर उपर जाना है तो इस trend line को break करके जो यह swing बना हुआ है इसके उपर जाना होगा जैसे इसके उपर जाएगा तो यह जो swing बने हुए है आपको इसमें मै जताः भी जो किया दर में जाए टो यहां पर देखे कि अगर यह घ्युट नीचे साइड्weise करता है तो यह जो अपना यह जा्पना लेवल है जावाला वाली चालीजह जार तीन सो वाली लेंज में पका ही आ सकता है यह लेकिन उस्थे पहले 60 4400 का एक support है, जो भी काफी अच्छा है, वहाँ तक भी आ सकता है, लेकिन जो आपको कैसे काम करना है, उसमें क्या करना है आपको, कि अगर ये कल इस वाला low है, ये वाला low है, इसको break करेगा, तो ही यहाँ पे अपने को entry लेनी है, तो अगर ये जैसे ही इसके नीचे जाता है, और मैं जो पूरे week का जो levels है, वो भी मैं आपको एक बार बता देता हूँ, जिसके अंदर हमने support और resistance निकाल रखे हैं, निप्टी और bank निप्टी के, तो यहाँ पे आप देख सकते हो, कि ये निप्टी के support resistance है, और ये bank निप्टी के support resistance है, आप इनके हुई साब से काम कर स रखते हो, तो ये जो levels और ये analysis है, आपको कैसे लेगी, comment section में जरूर से जरूर बताएं, और ऐसी भेतरी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे channel को subscribe कर लिजिए, मिलते हैं next video में, thank you very much.